जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, स्वागत करता हूं मैं बैजनाथ आप सभी के प्यारे यूट्यूब चैनल Exam Tak Warriors। साथियों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले तो यही रिक्वेस्ट रहती है कि वीडियो को आप लोग फास्ट करके तेजी के साथ देख रहे हैं तो उसका कुछ समझ में नहीं आता, फिर कमेंट आप लोग करने लगते हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, यदि वीडियो पर आ गए तो लास्ट तक देखिए। Mha Ibacio cut off महासर्वे। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी को पता, 18 फरवरी का सेफ स्कोर ऑल शिफ्ट का क्या हो सकता है और आंसर की कब तक आ सकता है। और साथियों, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। जितना कट ऑफ बताऊंगा इससे एबव जाने वाला नहीं है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। साथियों, इस वीडियो में हम सबसे पहले डिस्कस करने करते हैं आंसर की कब तक आ जाएगा, ठीक है ना। तो बात करेंगे यदि हम आंसर की की किसकी बात करेंगे साथियों, यदि हम बात करें आंसर की की किसकी बात करें आंसर की की, तो एग्जाम खत्म होने के पाँच या छः दिनों के आसपास में आपका साथियों आंसर किया जाएगा, ठीक है ना। ये अपने माइंड में रखिए, एग्जाम कंप्लीट होने के नियर अबाउट फाइव से लेकर सिक्स डेज में आपका आंसर किया जाएगा। तो इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करना है, ठीक है। आज के पेपर लेवल की यदि हम बात करें, आज के एग्जाम लेवल की बात करें साथियों, यदि आप वीडियो पता नहीं कब देख रहे हैं, लेकिन आज का ये वीडियो है एटीन फरवरी का वीडियो है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा गया जीके जीएस जो पूछे जा रहा है ना, खास करके जो जी जीके पूछे जा रहे हैं वो यूपीएससी लेवल के जीके पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। जीके इतना इजी नहीं है कि आप आसानी से इजीली कर पाओगे। जीके यहाँ पे जो पूछा जा रहा है यूपीएससी लेवल का पूछा जा रहा है, ठीक है ना। जीके का अब यहाँ पे चूंकि हम एनालिसिस कर नहीं सकते, अलाउड है नहीं, अब तो अलाउड एकदम नहीं है। तो फिर यहाँ पे बात करेंगे उसके बारे में बात नहीं, बस थोड़ा सा हिंट दे देते हैं कि आप सभी को जीके जीएस देखिए इंटरनेशनली जीके पूछा जा रहा है, अंतर्राष्ट्रीय से ज़्यादातर पूछा जा रहा है, ठीक है ना। और जो करंट अफेयर है साथियों, ये टू ट्वेंटी ट्वेंटी के ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। यानी कि 2020 के करंट अफेयर ज़्यादा पूछे जा रहा है। तो आप दो जब भी जिनका भी शिफ्ट आगे है तो क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज कर लेंगे। और मैंने वन थाउजेंड मतलब आ, पूरे ईयर का करंट अफेयर मैंने सेंड किया है ग्रुप में, वो जाकर आप सभी लोग देख लीजिए। यदि आप बात करते हैं साथियों नेक्स्ट यहाँ पे स्टेप की कि 18 फरवरी का सेफ स्कोर क्या हो सकता है, ठीक है ना। 18 फरवरी यानी कि आज के डेट का यदि हम सेफ स्कोर की बात करें, किसकी बात करें, सेफ स्कोर की। यदि हम आज के सेफ स्कोर की बात करें साथियों, चीज़ों को समझ लीजिएगा। जिन्होंने 70 प्लस किया है, जिन्होंने कितना किया है, 70 प्लस किया है ना, वो जान लीजिए अपने आप को सेफ स्कोर में मान सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे एक फैक्ट है साथियों, जिन्होंने 80 प्लस किया ना वो ज़्यादा सेफ हैं, ठीक है ना, आज के शिफ्ट में। लेकिन मैं पहले से ही बताते आया हूँ, पेपर के लेवल के ऊपर डिपेंड करेगा। पेपर का लेवल जिस तरीके से एग्जाम का लेवल था ना, उस हिसाब से 70 प्लस वाले यहाँ पे साथियों, 70 प्लस वाले अपने आप को सेफ समझे, किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होने वाला। क्योंकि यहाँ पे देखा गया कि पेपर का लेवल कुछ ऐसा था कि बहुत सारे कैंडिडेट्स के क्वेश्चन ही छूट गए, वो कर ही नहीं पाए, इस तरह के जी के जी एस पूछे गए, ठीक है। और मैथ भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा हल्का फुल्का जिनके, जिनका प्रैक्टिस नहीं था उनके लिए टफ ही था, तो ऐसा नहीं कुछ कह सकते हैं। तो आप सेवेंटी प्लस यदि आप किए हैं रा स्कोर तो आप बेहतर सिचुएशन में हैं। आप सभी को पता कि नॉर्मलाइजेशन भी होने वाला है, इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होगा। तो नॉर्मलाइजेशन में जिनका हार्ड शिफ्ट रहेगा उनके मार्क्स डेफिनेटली बढ़ेंगे, उनके मार्क्स डेफिनेटली इंक्रीज करेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। और जो कट ऑफ होता है साथियों, आप सभी को पता है जो कट ऑफ होता है ये बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है, जैसे कि नंबर ऑफ वैकेंसीज पर डिपेंड करता है, नंबर ऑफ वैकेंसीज पर, कंपटीशन पर डिपेंड करता है, आपने कितना स्कोर किया है और जो हाईएस्ट वाला कैंडिडेट है उसने कितना स्कोर किया है, एवरेज कैंडिडेट से कितने स्कोर है, मार्क्स बन रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ों पर कट ऑफ डिपेंड रहता है। तो ये तो हो गई हो गई बात कट ऑफ की। आपको करना है क्या साथियों, कम से कम फाइव थाउजेंड वोटिंग करनी है। कितनी वोटिंग करनी है? फाइव थाउजेंड। एक दो दिनों के बाद इसका रिजल्ट आएगा। पाँच हज़ार वोटिंग कम से कम आपको करना है, जो कि ये कट ऑफ महासर्वे है, ठीक है ना। कट ऑफ महासर्वे में आप सभी लोग भाग लीजिए। कट ऑफ महासर्वे में आपको क्या करना, भाग लेना है। तो कट ऑफ में आपको, आप पार्टिसिपेट कैसे कर सकते हैं, कट ऑफ में आप पार्टिसिपेट कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर इस चीज़ को थोड़ा सा देख लीजिए। बात करेंगे यहाँ पे, देखिए मैंने यहाँ पे पोल क्रिएट करके पोल क्रिएट कर दिया साथियों। आपसे रिक्वेस्ट, निवेदन, हाथ जोड़ के इसमें जरूर हिस्सा लें। आज के एग्जाम लेवल को देखते हुए Ibacio की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, प्लीज़ पोल में हिस्सा जरूर लें, thanks. यदि आपके मार्क्स जो है लग रहा फिफ्टी टू सिक्सटी के बीच में है तो आप इस पर क्लिक करें, ठीक है। सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच में तो इस पर क्लिक करें, सेवेंटी टू एट्टी है तो इस पर, एट्टी टू नाइन्टी है तो इस पर, और नाइन्टी प्लस है तो इस पर। तो आप क्लिक किस पर करिए साथियों, ताकि जो है जो पोल हम क्रिएट किए है ना उसका सही रूप से अंदाज लग सके। और जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है ना, सिर्फ वही इस पोल में हिस्सा लें। जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है Ibacio का, कई बार देखता हूँ ऐसे ही दबा देते हैं, वैसे ही पोल में हिस्सा ले लेते हैं, तो ऐसे लोग प्लीज़ हिस्सा नहीं लें। जितने भी लोग हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ये पोल सभी के पास पहुँच जाए। जितने Ibacio ग्रुप आप सभी के हैं उसमें रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस पोल में हिस्सा जरूर लें। चैनल को सब्सक्राइब बेशक ना करें, वो अलग मैटर करता है, लेकिन इस पोल में अपना हिस्सा हिस्सेदारी तो दिखा सकते हैं ना, ताकि हम भी सही रूप से कर सकें। तो आज का सेफ स्कोर बात करेंगे सेवेंटी प्लस पूरा शिफ्ट एनालिसिस करने के बाद, और उसके बाद साथियों आ, आपका आंसर की एग्ज़ाम के पाँच छः दिनों के आसपास रिलीज़ कर दिया जाएगा। आपको किसी भी एंगल से ज़्यादा नहीं सोचना है, क्योंकि देखिए साथियों सोचने से कुछ नहीं होगा। यदि आपने पेपर को कंप्लीट कर दिया, एग्ज़ाम कंप्लीट कर दिया है, तो सोचने से कुछ होने वाला नहीं है। आपको अब क्या करना है, यदि आपका एग्ज़ाम हो चुका है तो बस वेट करिए आंसर की का। किसका वेट करिए साथियों, आंसर की का वेट करिए। और यदि आंसर की का वेट करिए और रिजल्ट भी साथियों कब आएगा ये जल्द ही आपको बता दिया जाएगा। आंसर की का वेट करिए। उसके साथ साथ यदि आपका एनटीपीसी का एग्जाम है, या फिर किसी का भी एग्जाम है तो आप उसकी तैयारी कर लीजिए। अभी ग्रुप डी बचा हुआ है, आराम से अगर आपने भरा फॉर्म आराम से ग्रुप डी की ग्रुप डी की तैयारी कर लीजिए, ठीक है ना। बस यही छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और पोल में हिस्सा जरूर लें ताकि हम क्या कर सकें साथियों, अच्छे तरीके से कट ऑफ एनालिसिस कर सकें, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।